हेलो मेरे दोस्तों, मैं राहुल और स्वागत है आप लोगों का आपके अपने यूट्यूब चैनल RK Centre पे। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग semester five history honours core twelve के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को जानने वाले हैं। ऐसे क्वेश्चन जो आपके एग्जामिनेशन में हर वर्ष पूछे गए हैं, ठीक है, और हर वर्ष पूछे जाते हैं, ठीक है। तो चलिए जानते हैं कि क्या वो क्वेश्चन है जो प्रत्येक साल एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं, उसके साथ साथ कौन सा कौन सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो इस बार हमारे एग्जामिनेशन में पूछे जाएंगे, ठीक है। ये पहला टॉपिक। दूसरा टॉपिक कि इसका जो ये क्वेश्चन है ये हम लोगों को मिलेगा कहाँ, ये तो क्वेश्चन बताया जा रहा है, इसका आंसर कहाँ मिलेगा, ठीक है, ये चीज़ के बारे में भी चर्चा करेंगे और वो आंसर का पीडीएफ कहाँ मिलेगा वो चीज़ के बारे में भी हम लोग चर्चा करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग क्वेश्चन देख लेते हैं कि कितना क्वेश्चन है इसमें और कितने क्वेश्चन आ सकते हैं। पहले हम लोग क्वेश्चन देखेंगे एक करके, उसके बाद हम लोग vvi questions की तरफ जाएंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ लॉन्ग टाइप क्वेश्चन, ये लॉन्ग टाइप क्वेश्चन और शॉर्ट टाइप दोनों मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। देखिए लॉन्ग टाइप क्वेश्चन में पहला क्वेश्चन है दोस्तों कि प्रथम और द्वितीय अफीम युद्ध के कारण और परिणाम का वर्णन करें। क्या पूछा हुआ कि प्रथम और द्वितीय अफीम युद्ध के कारण और परिणाम का वर्णन करें। दोस्तों सिलेबस में जो है ना आपको अफीम युद्ध दिया हुआ है, ठीक है, तो ये गारंटी नहीं बताया जा सकता है कि ये प्रथम भी अफीम युद्ध सिर्फ आएगा या तो द्वितीय अफीम युद्ध आएगा, दोनों में से कोई भी आ सकता है, है ना। तो अगर आप दोनों पढ़ लेते हैं तो दोनों, दोनों में से कोई भी अफीम युद्ध के बारे में लिख सकते हैं आप, ठीक है। फिर देखिए दूसरा क्वेश्चन है जापानी साम्राज्यवाद पर एक निबंध लिखें। क्या लिखा हुआ है, जापानी साम्राज्यवाद पर एक निबंध लिखें, ठीक है। फिर देखिए तीसरा क्वेश्चन है दोस्तों बॉक्सर विद्रोह के कारण और परिणामों का वर्णन करें। क्या पूछा हुआ है, बॉक्सर विद्रोह के कारण और परिणाम का वर्णन करें कि बॉक्सर विद्रोह क्यों हुआ था, इसके क्या कारण थे और ये जब विद्रोह हुआ तो उसका क्या परिणाम निकला, ठीक है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर फोर की बात करें, क्वेश्चन नंबर फोर में क्या है कि जापान का दरवाजा किस प्रकार खोला गया। जापान का दरवाजा जो है व्यापारिक दरवा-, द्वार जो है वो किस प्रकार से खोला गया था, ये क्वेश्चन पूछा गया, ठीक है। आगे क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करें, क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या है, डॉक्टर सन यात सेन के तीन सिद्धांतों का विश्लेषण करें। डॉक्टर सन यात सेन के तीन सिद्धांतों का विश्लेषण करें, ठीक है। और उसके साथ साथ अगर इससे रिलेटेड अगर और, और भी कोई क्वेश्चन पूछा जाता है ना सन यात सेन से, तो आप यही वाला आंसर लिख सकते हैं, ठीक है, जो मैं आपको बताऊंगा अभी। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करें, क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या है दोस्तों कि चीन में साम्यवादी दल के उदय का वर्णन करें, कि चीन में साम्यवादी दल का उदय किस प्रकार से हुआ था उसका वर्णन करना है, ठीक है। आगे सेवन की बात करें, अठारह सौ चौरानवे पंचानवे के चीन जापान युद्ध का कारण परिणाम का वर्णन करें, कि अठारह सौ चौरानवे और पंचानवे के बीच में जो चीन जापान का युद्ध हुआ था उसके क्या कारण थे और उसके क्या परिणाम हुए, ये चीज़ के बारे में हम लोग को डील करना है, ठीक है। आगे क्वेश्चन नंबर एट की बात करें, क्वेश्चन नंबर एट में क्या है, जापानी साम्राज्यवाद पर एक निबंध लिखें। क्या है, जापानी साम्राज्यवाद पर एक निबंध लिखें, ठीक है, ये क्वेश्चन हो गया। फिर नाइन नंबर क्वेश्चन है दोस्तों कि मेजी पुनर्स्थापना के क्या कारण थे। क्या है, मेजी पुनर्स्थापना के क्या कारण थे, ये तो नाइन नंबर क्वेश्चन। फिर टेन नंबर क्वेश्चन कि वॉशिंगटन सम्मेलन की उपलब्धियों का मूल्यांकन करें। वॉशिंगटन सम्मेलन क्या था, इसके क्या-क्या उपलब्धियां थी, ये बताना है, ठीक है। ये देखिए, ये तो आपका लॉन्ग टाइप क्वेश्चन हो गया, फिर शॉर्ट टाइप भी क्वेश्चन है, ठीक है। तो पहले हम लॉन्ग टाइप क्वेश्चन को जान लेते हैं कि इसमें से क्या-क्या क्वेश्चन आएगा, ठीक है। ये तो मैंने आपको सारे क्वेश्चन बता दिए थे किस प्रकार के क्वेश्चन आपको आने वाले हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या है, तो इंपॉर्टेंट देखिए मैं आपको बताता हूँ, आप टिक आउट करते चल जाइएगा, ठीक है। देखिए पहला क्वेश्चन है आपका प्रथम और द्वितीय अफीम युद्ध, ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। फिर question number third, question number third Buxar विद्रोह के कारण और परिणाम का वर्णन करें। मीन्स कहने का मतलब ये है जो क्वेश्चन आपका रेड लेटर से लिखा गया है ना, वो क्वेश्चन आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। उसके बाद जो ब्लैक लेटर से लिखा हुआ है वो भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन कम इंपॉर्टेंट है। तो कहने का मतलब ये है कि जो रेड लेटर से लिखा हुआ है ना, वो नेसेसरी रूप से आपको पढ़ के जाना है तो पढ़ के जाना है, कोई भी हालत हो। अगर आपके पास समय है तो ये सारे क्वेश्चन पढ़ सकते हैं, और अगर आपके पास समय नहीं है, ठीक है, तो बस रेड लेटर वाला क्वेश्चन को पढ़ के जाइए, वो हंड्रेड परसेंट मैच करेगा, ठीक है। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव आपको पढ़ के जाना है डॉक्टर सनाया सेन के सिद्धांतों का, ठीक है। फिर क्वेश्चन नंबर सेवन आपको पढ़ के जाने हैं, फिर क्वेश्चन नंबर नाइन और टेन जो है ना, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको पढ़ के जाने हैं, हर, हर हालत में ये क्वेश्चन पढ़ के जाना है तो जाना है, ठीक है। अब देखिए ये तो लॉन्ग क्वेश्चन का डील हो गया है ना, कि लॉन्ग क्वेश्चन में क्या आएगा, क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब देखिए अगर हम लोग बात करें इसके पीडीएफ का, ठीक है, तो आखिर पीडीएफ आपको कहाँ मिलेगा, उसके साथ साथ ये जो क्वेश्चन बताया गया उसका आंसर कहाँ मिलेगा, ठीक है। तो सारे के सारे क्वेश्चंस का आंसर जो आपको बता दिया गया है। अगर आप लोग यूट्यूब पे हैं तो यूट्यूब पे सर्च कीजिएगा RK Centre, ठीक है, और प्लेलिस्ट में जाकर के आप लोग देख सकते हैं कि history core 12 के सारे क्वेश्चन वहाँ पे बनाए गए हैं। जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको लग रहे हैं वहाँ से आप लोग देख, देख सकते हैं, ठीक है। उसके साथ अगर आप लोग अगर, अगर आप लोग को उतना नहीं करना है ना, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है history core 12 का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का लिंक दे दिया जाएगा, वहाँ से आप लोग वो क्वेश्चन को देख सकते हैं। उसके साथ साथ Teligram group का लिंक दे दिया जाएगा, वहाँ से आप, आप लोग Teligram group में जुड़ सकते हैं, जहाँ पे आपको सारे क्वेश्चंस के पीडीएफ मिल जाएंगे। और जितना जल्दी आप लोग टेलीग्राम में जुड़ जाएंगे ना, ज्वाइन हो जाएंगे, उतना जल्दी मैं पीडीएफ सेंड कर दूंगा वहाँ पे, ठीक है। फिर मुझे ये नहीं बोलिएगा कि सर मुझे पीडीएफ नहीं मिला, ठीक है। तो जल्द से जल्द आप लोग क्या करें, पीडीएफ, पीडीएफ ग्रुप में जुड़ जाए, मीन्स Teligram group में जुड़ जाएं, जहाँ पे आपको पीडीएफ अवेलेबल मिल जाएगा। उसके साथ साथ मैंने सारे क्वेश्चन आपको करवा दिए हैं, चाहे वो dse 1 हो, dse 2 हो, सारा का बता दिया है, ठीक है। अगर आप लोग उसको भी नहीं देखे होंगे तो उसका भी लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, जहाँ से आप लोग सारे क्वेश्चंस को देख सकते हैं। अब चलिए हम लोग बात करते हैं इसके शॉर्ट टाइप क्वेश्चन का, ठीक है, कि शॉर्ट टाइप क्वेश्चन में क्या पूछेगा, ठीक है। तो शॉर्ट टाइप क्वेश्चन में सबसे पहले आप पढ़ लीजिएगा जापान का आधुनिकीकरण, कि जापान का आधुनिकीकरण कैसे हुआ, ठीक है। फिर दूसरा पढ़ लीजिएगा 1911 की चीनी क्रांति, 1911 की चीनी क्रांति का क्या कारण था, ठीक है। फिर तीसरा ताइपिंग विद्रोह के बारे में पढ़ लीजिएगा, किसके बारे में, ताइपिंग विद्रोह के बारे में पढ़ लीजिएगा। फिर चौथा अगर बात करें तो चौथा है च्वांग काई सेक के बारे में आप लोग पढ़ लीजिएगा। ये चार क्वेश्चन अगर आप लोग पढ़ लेते हैं ना, और ये ऊपर में जो ये चार क्वेश्चन शॉर्ट वाला और ऊपर में जो छः क्वेश्चन आपको बताया गया लॉन्ग वाला, वो अगर आप लोग पढ़ लेते हैं ना, तो हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में मैच करने वाले हैं। और मैं गारंटी देता हूँ कि यही सब क्वेश्चन से आपके एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है।
तो उम्मीद करते हैं दोस्तों कि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोग समझ गए और ये भी समझ गए होंगे कि आपको पीडीएफ कहाँ मिलेगा और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के आंसर कहाँ मिलेगा, ठीक है। और अगर आप लोग, अगर आप लोगों को किसी प्रकार का दिक्कत होता है तो मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या तो मुझे डायरेक्टली मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।